ये sobriquet मतलब क्या होता है, एक तरीके से आप निक नेम बोल सकते हो। कोई भी ज्योग्राफिकल एरिया है, ठीक है, उसका अगर कोई निक नेम है या वो, वो किसी और नाम से जाना जाता है तो वो हम इसमें पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले है ब्लू माउंटेन। ब्लू माउंटेन को नीलगिरी हिल्स बोला जाता है और ये इंडिया में है। नाउ इंडिया की कैपिटल क्या है? न्यू दिल्ली। और करेंसी क्या है? Rupees, Indian rupees. Okay, next है city of skyscraper. City of skyscraper New York को बोला जाता है। ये इसके निकनेम्स हैं, ठीक है। नीलगिरी को ब्लू माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है, तो ये इसका क्या हो गया? sobriquet. ये यूएसए में है। यूएसए की कैपिटल एंड करेंसी, यूएसए का कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी एंड करेंसी है यूएस डॉलर। नेक्स्ट है city of seven heaven hills. City of seven hills ये बोला जाता है रोम को। रोम कहाँ है? इटली में है और रोम इटली की कैपिटल ही है। इटली की करेंसी क्या है? इटली में यूरो चलता है। नेक्स्ट है सिटी ऑफ ड्रीमिंग स्पायर्स, ये ऑक्सफोर्ड को बोलते हैं। ऑक्सफोर्ड कहाँ है? इंग्लैंड में है। Next is city of golden gate. City of golden gate के नाम से जाना जाता है सैन फ्रांसिस्को, जो कि यूएसए में है। यूएसए का मैंने अभी आपको बताया ऊपर ही, यहाँ की कैपिटल क्या होती है? वॉशिंगटन डीसी एंड यहाँ की करेंसी है यूएस डॉलर। नेक्स्ट है कॉकपिट ऑफ यूरोप, ये बेल्जियम को बोला जाता है। बेल्जियम की कैपिटल क्या है? ब्रुसेल्स एंड यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो है यूरो। नेक्स्ट है चाइनाज सॉरो, जैसे sorrow of Bihar, sorrow of Bengal होता है, उसी तरीके से चाइना सॉरो, ठीक है, ये भी एक रिवर का नाम है। ये रिवर कौन सी है? ह्वांग हो। और ये जो ह्वांग हो है इसको येलो रिवर के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। इसी का दो नाम हो गए, एक चाइना सॉरो येलो रिवर और ये रिवर का नाम है ह्वांग हो। अभी चाइना की कैपिटल एंड करेंसी, चाइना का कैपिटल है बीजिंग एंड करेंसी यहाँ पे चलती है युआन, वाई यू ए एन, ठीक है, वाई यू ए एन, ये यहाँ पे करेंसी चलती है। नेक्स्ट है डार्क कॉन्टिनेंट। डार्क कॉन्टिनेंट बोला जाता है अफ्रीका को। नेक्स्ट है eternal city. Okay, eternal city बोला जाता है रोम को। रोम अगेन इटली में आता है। इसकी कैपिटल करेंसी मैंने आपको करवा दी। फॉरबिडन सिटी ये किसको बोला जाता है? जी जिंग चेंग। मेरी प्रोनाउंसिएशन हो सकता है डिफरेंट हो, आप एक बार इसको गूगल पे चेक कर लेना। ये आता है बीजिंग चाइना के अंदर। चाइना की कैपिटल ही है बीजिंग एंड चाइना की करेंसी क्या है मैंने अभी आपको बताया। चाइना में दो करेंसी चलती है बाय द वे, एक तो ये युआन और एक चलती है रेन मिनबी, ठीक है, रेन मिनबी एंड युआन, ये दो करेंसी यहाँ पे चलती है। तो ये है cockpit of Europe which is Belgium and ये है नीलगिरी जिसको ब्लू माउंटेन्स बोला जाता है जो इंडिया में है।
नेक्स्ट है gate of tears. Gate of tears के नाम से जाना जाता है बब एल मंदब, ठीक है, बब एल मंदब, ये है जेरूसलम में। अगला है ग्रेनाइट सिटी, ये बोला जाता है अबरदिन को और वो कहाँ है? स्कॉटलैंड में। अगला है ग्रेट या लिटिल हियरिंग पॉन्ड, तो ये किसको बोला जाता है? मैसाचुसेट को। ये कहाँ है? इस प्लेस पे नेटिव अमेरिकन ट्राइब्स रहा करते थे। नेक्स्ट है हर्मिट किंगडम। हर्मिट किंगडम बोला जाता है कोरिया को। तो ये जो कोरिया, ये दो है आपको पता होगा, तो एक है नॉर्थ कोरिया और एक है साउथ कोरिया, है ना। तो दोनों की कैपिटल भी अलग है, करेंसी सेम है, वॉन चलती है डब्ल्यू ओ एन, लेकिन एक जगह नॉर्थ कोरियन वॉन चलता है और साउथ में साउथ कोरियन वॉन चलता है। कैपिटल इसका जो, अ, साउथ कोरिया है उसका है सियोल, और जो नॉर्थ कोरिया है उसका कैपिटल है पेयोंग यांग, ठीक है, Pyongyang. Next is honeymoon lake. Honeymoon lake है निकनेम किसका? टिटिकाका लेक का। तो टिटिकाका लेक को हनीमून लेक के नाम से भी जाना जाता है। ये पेरू एंड बोलीविया के बॉर्डर पे है एंडीज़ में। अगला है आइलैंड कॉन्टिनेंट। तो आइलैंड कॉन्टिनेंट बोला जाता है ऑस्ट्रेलिया को। ऑस्ट्रेलिया एंड ऑस्ट्रिया में आप काफ़ी कंफ्यूज होते हो, अभी जो क्विज़ लिया था उसमें भी आप लोग कंफ्यूज हो गए थे कैपिटल में। तो ऑस्ट्रेलिया जो है इसकी कैपिटल है कैनबरा एंड ऑस्ट्रिया जो है उसकी कैपिटल है वियना। ऑस्ट्रेलिया एंड ऑस्ट्रिया की करेंसीज भी अलग-अलग है। ऑस्ट्रेलिया में जो करेंसी चलती है वो है डॉलर एंड ऑस्ट्रिया में जो करेंसी चलती है वो है यूरो, ठीक है। नेक्स्ट है आइलैंड ऑफ क्लोव्स। ये बोला जाता है ज़ैंज़ीबार को। ज़ैंज़ीबार क्या है? एक आइलैंड है, जैसे आपको यहाँ से पता ही चल रहा होगा, ये आइलैंड इंडियन ओशन में ही है, ठीक है। This is a island region of Tanzania. Next है आइलैंड ऑफ पर्ल्स। तो बहरीन जो है उसको आइलैंड ऑफ पर्ल्स बोला जाता है। बहरीन की कैपिटल एंड करेंसी क्या है? बहरीन में जो करेंसी चलती है वो है बहरीनी दिनार एंड यहाँ का कैपिटल है मनामा, ठीक है, मनामा, बहुत ईजी सा है, याद हो जाएगा। नेक्स्ट है पर्ल आइलैंड। अभी देखो इसमें कंफ्यूज मत होना, ये क्या है? आइलैंड ऑफ पर्ल्स और ये है पर्ल आइलैंड, दोनों अलग अलग है। पनामा एंड बहरीन बहुत ही अलग है, ठीक है, इसलिए साथ में ही दिया आपको, ऐसे याद भी हो जाएगा। Key of the Mediterranean, key of the Mediterranean इसको बोलते हैं Gibraltar. Next is land of golden fleece, ये बोला जाता है ऑस्ट्रेलिया को। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल एंड करेंसी मैंने बता दी आपको। So this is Panama and and this is island of cloves.
अगला है लैंड ऑफ मिडनाइट सन। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आते रहते हैं एग्जाम में, ये इंपॉर्टेंट मार्क कर लो इसको, इसलिए मैं ये टॉपिक करवा रही हूँ क्योंकि land of rising sun, land of midnight sun, ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं। तो ये बोलते हैं हम नॉर्वे को। नॉर्वे की कैपिटल है ऑस्लो और यहाँ पे जो करेंसी चलती है उसको बोलते हैं क्रोन। नेक्स्ट है लैंड ऑफ राइजिंग सन, ये किसको बोला जाता है? जापान को। जापान की कैपिटल है टोक्यो एंड यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो है येन, Y E N. नेक्स्ट है लैंड ऑफ वाइट एलिफेंट, ये सबको पता होना चाहिए, ये थाईलैंड को बोला जाता है। थाईलैंड की कैपिटल है बैंकॉक एंड यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो है भट, ठीक है, बी ए एच टी, ये जो है ये करेंसी यहाँ पे चलती है। नेक्स्ट है पर्ल ऑफ एंटील्स, ये बोला जाता है क्यूबा को। क्यूबा की capital and currency is, so capital है हवाना एंड करेंसी यहाँ पे जो चलती है वो है Cuban peso, P E S O, Cuban peso. Next है पिलर ऑफ हरक्यूलिस, यह है स्ट्रेट्स ऑफ जिब्राल्टर में। अगला है पिंक सिटी, ये जयपुर इंडिया को बोला जाता है। क्यों बोला जाता है ये भी आपको पता होना चाहिए, बिकॉज वहाँ के जो ये बिल्डिंग्स हैं वो मैक्सिमम ऐसे पिंक जैसे कलर के हैं, ठीक है। अगला है क्वीन ऑफ एड्रियाटिक, ये बोला जाता है वेनिस को। वेनिस है इटली में। इटली का कैपिटल रोम एंड इटली में दो करेंसी चलती है, एक तो यूरो और दूसरा है Italian lira, L I R A. Next is sugar bowl of world, ये बोला जाता है क्यूबा को। क्यूबा का अभी मैंने कैपिटल एंड करेंसी आपको बताया, आप मुझे कमेंट करके बताओगे। इटली दो तीन बार आया है, इटली क्यूबा, पहला क्वेश्चन आपका ये है, इटली का capital and currency, second is Cuba का कैपिटल एंड करेंसी, ये दो आप बताओगे। आगे मैं और क्वेश्चन देती हूँ। नेक्स्ट है वेनिस ऑफ ईस्ट बोला जाता है अलापज़ू को, ये केरला में है, केरला इंडिया में। Okay, next is Venice of north, ये बोला जाता है एम्स्टर्डम को। Amsterdam is in Netherland, Netherland की capital and currency is Amsterdam only. Amsterdam यहाँ की कैपिटल है और यहाँ पे जो करेंसी चलती है वो है यूरो। नेक्स्ट है विंडी सिटी, विंडी सिटी बोला जाता है शिकागो को, शिकागो यूएसए में है। येलो रिवर अभी बताया मैंने आपको, पीछे सॉरो ऑफ चाइना भी बोलते हैं इसको, ये है वांग हो। सो ये इमेज थाईलैंड की है, क्योंकि उसको क्या बोला जाता है ये आप कमेंट करके मुझे बताओगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका थर्ड क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन मैंने दे दिए, दो वहाँ पे एंड ये this is the third one. So ये टॉपिक इतना सा ही था, मुझे इन तीनों क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट करके बताना। और अगर टेलीग्राम पे अभी तक नहीं हो तो ज्वाइन कर लो, सब्सक्राइब नहीं किया चैनल तो सब्सक्राइब कर लो एंड इंस्टा पेज पे भी आप फॉलो कर सकते हो। I hope you like this session. Please hit the like button, share this video and subscribe to our channel for more updates. Thanks for watching guys. See you all in the next video.